बाईयों नमस्कार आज का टॉपिक है हमारा बात करने का रूट बुरर की दवा जो कि मैं खरीद के नहीं लाता बाजार से नहीं लाता मैं अपनी दवा जो है खुद बनाता हूँ और काफी इफेक्टिव भी वो दवा है क्यूंकि हमें ये देखना पड़ता है कि ड्राइज जो है हमें खत्रा जो है वह रूट बुरर का ज्यादा होता है तो इसके लिए मैं आपको मैं वीडियो डालना भूल गया जब मैं दवाई बना रहा था तो नेक्स टाइम में कल पर सो वीडियो अपनी जरूर डालूंगा दवाई बनाते हुए पर मैं आपको दिखा रहा यह दो आपको डालो दोवाई को इस तो पानी के साथ पड़ती है इसमें दिखा गयलन में देखो कैसी लाल है यह दिखाऊ यह देखो यह दोवाई है और इसकी स्मेल इतनी है दोस्तों यह देखिये बसबस यह जो है यह हमारा क्यूंकि जो बगीचा है वो अभी root borer free बगीचा है इसमें जादा मात्रा में root borer नहीं मिलते इका दुक्का मिलते हैं कई बाकी जादा मात्रा में root borer नहीं है root borer कंट्रोल करने का ये ही मेरे पास एक दवा थी जो मैंने खुद बनाई और practice की और इसके result दोस्तो 100% है 100% result इसके root borer के लिए है तो ये जो दवा है ये मैं साल में 2-3 application इसकी मैं करता हूँ root borer की इसकी जो application है वो root borer की ये देखो जैसे यहाँ पे ये दवा डाल दी अब इसको क्या करेंगे अब इसको जो है इसको बंद करेंगे इसको बंद करेंगे इसको मिट्टी से दवारा बंद करेंगे ये जो दवा हमने डाली इसकी गैस इतनी खतरनाक है दोस्तों कि आप इसको smell नहीं कर सकते हैं total organic no chemical chemical तो मैं डालता बिल्कुल नहीं हूँ मेरा totally बगीचा जो है organic based है तो ये ये जो लड़का दिखाईए ये जो लड़का ला रहा है इसमें दवा है जो बनाई हुई है ये ये दवाई जो है एक ड्रम में चार लिटर दवाई पड़ती है सिर्फ जो बनाता हूं मैं एक ड्रम में चार लिटर सुनो यह दवाई ज़रा इदर ले आओ एक ड्रम में चार लिटर दवाई यह पड़ती है यह इस तरह से इसको बंद करके जो इसकी गैसीज है वह इसी में रहेगे आपका यह खतम हो गया तो आप इसको बंद कर लो तुरंट कि इसकी गैस बाहर नहीं जानी चाहिए तुरंट उदर से बंद करो उसकी पानी जाएगा बार पानी जाएगा यह देखिए दोस्तों यह वह दवा है यह वह दवा है जिसकी स्मेल भी नहीं ले सकते यह देखिए यह दवा मैंने बनाई है स्पेशली रूट बोरर के लिए और इसका इस्तमाल कुछ भी नहीं है रूट बोरर का इतना जबरदस्त इसका इफेक्ट है तो मैं इसी लिए अपनी वीडियो जो है अपडेट करता हूं कि ताके हमारे नौजवान भागवानों को नौजवान भाईयों को कुछ देखने को मिले जो मैं प्रैक्टिस करता हूं क्योंकि अमूमन क्या होता है अपना प्रोसी वाला बगीचा वाला आदमी जब सप्रे करता है या खा डालता है वो उनको डिस्ट्रोय कर देता है ताकि कोई दूसरा बगीचे वाला ना देख सके पर हमारी ऐसी practices नहीं है दोस्तों हम जो खुद करते हैं वो दूसरे को बताने में हम विश्वास रखते हैं इसलिए जब मैं next time कल या परसो मैं ये दवाई जब बनाऊंगा तो आपको पूरी theory बताऊंगा कि किस तरह से आपने आप घर बैठे effective 100% result वाली दवा खुद त्यार कर सकते हैं तब तक के लिए जय ही